हेलो स्टुडान्ट कविता पांच जो कावे पांच है उसकी हम एक्सरसाइज है वो समझ लें जैसे हम पेपर पेटर में जाते थे ऐसे तो प्रस्टना एक ओ एंसी क्यों है तो हम उसको ध्यान चे देखेंगे फूलो की माला में खाले जग्या जाता है फूलो की माला में गूता जाता है गूता यानि की परोया जाता है गूतना यानि की पिरो ना जो माला की मोती होती है उसमें हम जो मोती गूतते हैं एक-एक मोती डालते हैं पिरोते जाते हैं उसको बोलते हैं गूत्था जैसे कि फुलो की माला गूत्थना यानि कि पिरोना कोयल की खाली जग्या निराली होती है कुक उसकी कुक यानि कि उसकी आवाज निराली यानि कि प्यारी होती है किसकी कोयर की कुक न्यारी होली होती है सभी खाली जग्या की मंजील एक ही होती है सभी पंथों की मंजील एक ही होती है पंथ यानि की रास्ता चार खाली जग्या को सबकी तेर प्यारी लगती है किसकी लगती है पपी एकी पपी है एक पंची का नाम है और किसकी तेर यानि की आवाज प्यारी लगती है तो पपी है की किसकी पपी है की भारत देश खाली जग्या है नीराला भारत देश कैसा है नीराला यानि की प्यारा है भारत में सब लोग कैसे रहते हैं हिल मिलकर रहते हैं हिल मिलकर यानि कि एक दूसरे से मिल बाटकर जो हिल मिलकर रहते हैं तो हमारे MCQ सिक्सी है फिर हम उसकी खाली जगा यानि कि रिक्ट स्थान की पूर्टी कीजिए वो समझेंगी अभी प्रस्णा एक आ में MCQA जो मैं आपको बाद में उसकी PDF भेजूगी धन्यवाद मीत्रो